खतरपुर जिले के हरपाल पुर में रेट माफियाओं के सामने लाचार जिला प्रसासंदुआरा कारवाही ना करने से रेट माफिया बेखौफो कर नदियों का सीना चीर रहे हैं अलिपुरा टीला में धसान नदी में रेट उत्खनन लिफ्टर से सुरू हो गया है रेत माफिया के होसले इतने बढ़ गया है कि अब रात के अंधेरे में चोरी छिपे नहीं बलकि दिन दहाडे नदियों का सीना चीर कर रेत लूट रहे हैं जिले से निकली धसान नदी में अलीपुरा थाना इलाके के अलीपुरा टीला घाट पर रेत माफिया ने रेत उत्खनना सुरू कर दिया है में रोट से नदी के तर्ट तक ट्रक, डंफर, ट्रैक्टर ले जाने के रे मिटि डालकर रास्ता बनाया गया है इसके अलावा नदी के रास्ते में बड़े बड़े पेड़ों को काट दिया गया है रेत माफिया पानी के अंदर भी रेत भी बेच रहे हैं इसके रिए अलिपुरा तीला घाट में आधा दर्जन से अधिक लिफ्टर लगाए गया है अलिपुरा तीला से निकाली जारी अवैद रेत छतरपुर, नौगाउं, हरपालपुर और मौरानीपुर तक सप्लाई हो रही है तीला के अलावा खकोरा घाट से भी रेत का उत्खनन किया जा रहा है इधर घाट के किनारे की रेत अवैद उत्खनन के चलते खत्म हो गई है अब रेत माफिया नदी के पानी के अंदर से रेत निकाल रहे है इसके निए डीजल इंजन से चलने वाले लिफ्टर नदी में उतारे गये हैं इन लिफ्टरों से पानी के अंदर की रेत खीच कर किनारे लाई जा रही है जिससे हैवी मसीनों से ट्रकोर डंफरो और ट्रैक्टरों में भर कर सप्लाई किया जा रहा है इधर खनीज विभाग इन रेत कारोबारियों से मिलने वाले नजरानी के चलते तीन घन मीटर की जगए नौ घन मीटर तक ओबर लोड रेत से भरे बाहनों पर कारवाही करने से कत्रा रहे है मामने में नौ गाउं तैसे इलदार सुनीता साहनी का कहना है कि खनीज जदिकारियों से जानकारी करते हैं कि किन सर्तों पर खनन की अनुमती दी गई है यदि लिफ्टर से खनन की अनुमती नहीं है तो खनीज विभाग राजसो द्वारा संयुक्त कारेवाही की जाएगी